नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं और जिस पर मैं रिएक्ट करने वाला हूं वो वीडियो है कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स का, इंडिया और पाकिस्तान which country is costly, यानी कि इंडिया और पाकिस्तान में से कौन सा देश जो है वो ज्यादा महंगा है, यानी कि महंगाई दोनों देशों में से ज्यादा किसके यहां है। तो चलिए देखते हैं कि वीडियो में पाकिस्तानी जनता महंगाई पर क्या कह रही है, कैसे है चीनी, कैसे है आटा, देखें जरा।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं आपकी होस्ट फ़िज़ा अल्ताफ़ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स। तो जी व्यूअर्स, आज हम जानेंगे अपनी आवाम से कि किस मुल्क में महंगाई ज़्यादा है, भारत में या पाकिस्तान में। तो जी आइए जानते हैं।
एक आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, जैसे आपके घर में एक गुर्बत है और आपके दरवाज़े के आगे, आगे डोर के आगे कर्जदार जो है ना वो कर्ज़ा लेने के लिए आ रहे हैं, ना आप अपने बच्चों को खाना खिला सकते, ना उसको कर्ज़ा दे, दे, दे सकते। इस वक्त हमारे मुल्क की पोजीशन यही है। इंटरनेशनल सतह के ऊपर वर्ल्ड बैंक के हमारे ऊपर जो कर्ज़ा जात है, हम उसको उसकी सूद के अंदर उसकी पेमेंट करें या अपनी आवाम का कुछ सोचें। इसकी एक आपको छोटी सी रीज़न देता हूँ। जिम्बाब्वे एक मुल्क है, उसके डॉलर की और उसकी करेंसी का रेट जो है ना, आप क्या कर सकते हैं, उसको क्या, क्या कैसे कंपेयर कर सकते हैं। अब मसला है महंगाई का मसला। महंगाई के मसले से एक छोटी सी और मिसाल देना चाहता हूँ। जब सौ रुपये तोला था सोना, तब भी वो आवाम के पहुँच से बहुत ज़्यादा बाहर था। इस वक्त एक
सर आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। पता है हम लोग इस टाइम डॉलर का रेट अगर आप देखें तो मतलब साबका हुकूमत में क्या डॉलर का रेट था, इतनी महंगाई नहीं जितनी अब हो चुकी है। तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है?
इसमें यह कुछ मौजूदा हमारे हुक्मरान हैं, अगर एक इमरान खान साहब अकेले क्या कर सकते हैं, इसमें हमारे ब्यूरोक्रेसी का बहुत ज़्यादा हाथ है और कुछ हमारे माफिया के मुतल्लिक है जो एक ज़ख़ीरा अंदोज़ है, उनको भी चाहिए इसके मुतल्लिक थोड़ा सा अपना आवाम का तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए अपना तआवुन पेश किया जाए उनका।
सर आपसे आज हमारा ये क्वेश्चन है कि आपको क्या लगता है किस मुल्क में महंगाई ज़्यादा है, पाकिस्तान में या इंडिया में?
जहाँ तक पाकिस्तान के मामलात हैं तो दिन ब दिन आप देख रहे हैं कि महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है और आम आदमी की जो अब कह लें कि आमदन है उसके अखराजात आमदन से बढ़ते जा रहे हैं, कोई तवाज़ुन कायम ही नहीं हो रहा। तो इस एतबार से हर बंदा जो है परेशान है यहाँ पर। तो ये मामला ऐसे हैं कि ओवरऑल तो कहा जाता है कि बैनुल अक़वामी सतह पर महंगाई बढ़ रही है, लेकिन यहाँ कुछ मसनूई महंगाई भी इस तरह की है कि वो हर एक आदमी को उसने तंग कर दिया।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आपका नेम?
अनुषे।
अनुषा, यहाँ क्या करने आई हैं?
शॉपिंग।
शॉपिंग, ओके। क्या क्या शॉपिंग किया?
फ़िलहाल तो शर्ट लिया है अभी तक।
मतलब वही लड़कियों वाला हिसाब है कि मतलब सारा बाज़ार घूमना है, पसंद कुछ नहीं आता।
हाँ वही है तकरीबन।
चले मेरा आज आपसे क्वेश्चन ये है कि किस मुल्क में महंगाई ज़्यादा है, इंडिया में या पाकिस्तान में?
इंडिया का तो इतना नहीं पता बट पाकिस्तान में इस वक्त तो महंगाई काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि आप देखें जिस तरह की महंगाई बढ़ती जा रही है टैक्सेस बढ़ते जा रहे हैं तो इस हवाले से और हमारी जो इकॉनमी है वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है इसलिए मेरे मतलब मेरे मुताबिक तो पाकिस्तान में ज़्यादा ही है।
अच्छा, हमारी इस टाइम डॉलर की रेट देखा आपने बहुत ज़्यादा ऊंचा ज़्यादा जा रहा है दिन ब दिन, मतलब बस एक्सप्लेन के बाद ही है कि बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, जबकि वहाँ पे ऐसा नहीं है। तो आपको नहीं लगता हमारी गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए, आवाम को रिलीफ देना चाहिए उन्हें?
हाँ बिल्कुल देना चाहिए रिलीफ।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आपका नेम?
अहमद।
ओके अहमद, आप हमें बताएं किस मुल्क में महंगाई ज़्यादा है, इंडिया में या पाकिस्तान में?
मोस्टली ज़्यादातर यही लगता है कि पाकिस्तान में ज़्यादा, लेकिन इंडिया में भी कम नहीं है क्योंकि इंडिया की आबादी काफ़ी ज़्यादा है पाकिस्तान की निस्बत। और वैसे भी मतलब पाकिस्तान को ओवरऑल देखा जाए तो इसकी आबादी कम होने के बावजूद भी इसमें महंगाई काफ़ी है क्योंकि हमारे ऊपर टैक्सेस बहुत ज़्यादा, हमारे हुक्मरानों ने मतलब टैक्स बहुत कर दिया है जिसकी वजह से जो उनसे अवाम है वो रिलीफ हासिल नहीं होता उनको। तो अगर बतौर हम इंडिया की तरफ देखा जाए तो इंडिया में आबादी ज़्यादा है और जो से गरीब अवाम है उनको रहने के लिए घर तक नहीं है, वो फुटपाथ पे रहते हैं एटलीस्ट।
तो आपको लगता है कि हमारा मुल्क इस टाइम महंगाई बहुत ज़्यादा है, हमारी मईशत, क्योंकि महंगाई जो होती है ना एक किसी भी मुल्क की, वो मईशत को बहुत ज़्यादा लो कर देती है। हमारी आवाम जो है गरीब से गरीब तर गरीब तर होती जा रही है और जो अमीर आवाम है वो अमीर तर होते जा रहे हैं। तो हमारी गवर्नमेंट को कुछ नहीं करना चाहिए, आपको नहीं लगता?
करना चाहिए, ज़रूर करना चाहिए क्योंकि हर किसी के अपने अपने हकूक़ होते हैं। और जैसे कि मतलब हमारे पिछले हुक्मरान गुज़रे हैं नवाज़ शरीफ वगैरह और अब इमरान खान है, तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आई ज़रूर है लेकिन उस हद तक नहीं आई क्योंकि काफ़ी अरसे का ये मुल्क पीछे चले गया। अब इसे सही करने के लिए दोबारा स्टैंड पे लाने के लिए कुछ वक्त तो लगता है, तो इसलिए उन्हें चाहिए कि जो उनसे गरीब अवाम है उनको भी रिलीफ दिया जाए ताकि वो भी आज़ादी से घूम सके।
अपने हिस्से का दिया तो हर किसी को चलाना चाहिए, तो आपको नहीं लगता कि हमारी गवर्नमेंट को करना चाहिए कि वो गरीब आवाम का ख्याल रखे?
वो कैसे करती है? सब्सिडी तो वो देती है, कई ऐसी अजनास की चीज़ें हैं, कई ऐसी और आइटम्स हैं जिसके ऊपर वो सब्सिडी देते हैं। अब ये महंगाई का मसला शुरू से आ रहा है, पिछली हुकूमतों के दौर के भी अंदर महंगाई महंगाई का मसला था, इसके अंदर भी महंगाई का मसला है। ये तो हमारे ऊपर जब तक ये कर्ज़े इंटरनेशनल सतह के ऊपर कम ना हो गए, ये महंगाई बढ़ती चली जाएगी, ये कभी कम नहीं हो सकती।
सर गरीब आवाम गरीब तर होती जा रही है, अमीर अमीर तर, तो हमारी गवर्नमेंट का इसमें बहुत हाथ है। अगर वो देखे, वो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करे, वो हर चीज़ को बैलेंस करे तो हो सकता है, तो वो क्यों नहीं करी, आपको क्या लगता है?
देखिए, गवर्नमेंट के अगर इश्यूज़ लिए जाएँ, उनका ओपिनियन लिया जाए तो वो तो कह रही है हम आवाम के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, हमने इसके ऊपर सब्सिडी दे दी, लेकिन आवाम जो है ना वो छोटी छोटी चीज़ों को लेके वो फिर रही है। हमारे ऊपर वो आटा, दाल, सब्जियात, दूध के अंदर वो अपने मतलब जो कि रोज़मर्रा उनकी ज़िंदगी के अंदर चीज़ों की ज़रूरत है वो उसके मुतल्लिक लेके फिर रही हैं। इसके अंदर गवर्नमेंट को चाहिए कि बहुत सख्ती से, संजीदगी से ना इस चीज़ का नोटिस लिया जाए। ख़ास ख़ास आवाम का जो है ना वो ख्याल करना चाहिए, जो कि इंसान की रोज़ाना की ज़रूरियात की रोज़मर्रा की चीज़ें जो है ना उसके ऊपर सब्सिडी का ख्याल करना चाहिए।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आपका नेम?
जानी राजा।
ओके, हमारा आपसे क्वेश्चन आज का ये है कि किस मुल्क में महंगाई ज़्यादा है, इंडिया में या पाकिस्तान में? आपको क्या लगता है, आप अपना ओपिनियन दें हमें।
यही है कि पाकिस्तान भी हो सकता है, इंडिया भी है। मतलब जो इंडिया के इंडिया की है वो सेवेंटी फोर है मतलब डॉलर इस तरह की, ठीक है। मतलब पाकिस्तान को भी चाहिए जिस तरह इंडिया चल रहा है वो पाकिस्तान भी इसी तरह उसके साथ इस तरह चले।
नहीं, मतलब हमारा पता है इस टाइम महंगाई बहुत ज़्यादा है हमारे मुल्क में। हमारी आवाम जो है वो गरीब तर होती जा रही है। जितनी मतलब एक अगर नॉर्मल फैमिली से भी बिलोंग करते थे ना, वो भी बहुत ज़्यादा नीचे आते जा रहा है और जो अमीर था वो अमीर तर होता जा रहा है। तो हमारी गवर्नमेंट और हमारी आवाम को कुछ नहीं करना चाहिए इस बारे में?
नहीं, उनको तो ज़ाहिर बात है गरीब तो भूखे ही मर रहे हैं, ठीक है। जो दो रुपए की चीज़ थी वो पाँच रुपए की अब कर दी है उन्होंने। उनको चाहिए कि महंगाई जो है वो कम करें, ठीक है। इस तरह तो जो है इस तरह गुजारा तो नहीं होता उनका। जो हमारे भी काफ़ी बंदे हैं मतलब ठीक है, आप देखें पेट्रोल की कीमत कितनी है, ठीक है, मतलब दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, नीचे नहीं आ रही। उनको चाहिए कि महंगाई कम करें।
चलें, आप ये बताएं, आपको लगता है कि हमारी गवर्नमेंट जो न्यू गवर्नमेंट आई उन्होंने कुछ किया है अवाम के लिए?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कुछ किया है। इससे पहले जो हमारी गवर्नमेंट थी उन्होंने बहुत कुछ किया है। अ, लोग कहते हैं कि उन्होंने मतलब अ, चोर हैं वो ये इस तरह, बट मुझे इस तरह नहीं लगता। उन्होंने काफ़ी कुछ किया है पाकिस्तान के लिए। लेकिन अब जो है, अब हुक्मरान वो कुछ कर नहीं रहे। बस बस मैंने तो ये देखा कि महंगाई बढ़ती जा रही है और कुछ भी नहीं, टैक्सेस बढ़ते जा रहे हैं।
बिल्कुल, इस टाइम यही है, गरीब अवाम जो है मतलब उनकी वो कहते हैं ना पुरसाजी आप सुन नहीं सकते, वो इतने बुरे हाल हाल में है, वो बात भी करते हैं तो उनसे बोला नहीं जाता। वो कहते हैं कि हमारे पास इस टाइम आटा घी हर चीज़ महंगी होती जा रही है, तो हमारी गवर्नमेंट हमें बिल्कुल भी ज़्यादा फैसिलेट नहीं करी, हमारा बिल्कुल ख्याल नहीं रखती। तो इस बारे में आपका क्या हाल है?
ऐसे ही है क्योंकि गरीब आवाम जो है वो तो बिल्कुल ही पिछले दिनों ये जो आई हुई थी पेंडेमिक एक सिचुएशन थी, उसमें जो लॉकडाउन और ये वो उसमें लोगों के कारोबार वगैरह काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गए, जिसकी वजह से आपने ऊपर से महंगाई बढ़ती जा रही थी, तो जिसकी वजह से गरीबों का तो कोई हाल नहीं है। बाकी बस।
Thank you so much. इस टाइम आपको पता है हमारे मुल्क में पेट्रोल बहुत ज़्यादा महंगा हो चुका है, हर चीज़ से आटा घी क्या मतलब किस चीज़ की बात करें, कौन सी चीज़ सस्ती है, हर चीज़ टैक्सेस हर चीज़ में है। तो हमारी हमारी आवाम का तो इसमें बहुत ज़्यादा करता है ना कि वो अगर देखते, वो अगर देखें कि गरीब आवाम उनके लिए देखें, एक जगह पे एक हुक्मरान होता है ना, उसका पहला फ़र्ज़ ही ये होता है कि वो अपनी आवाम को देखे। तो हमारी गवर्नमेंट क्यों नहीं देख रही, वो अपने ख़जाने बढ़ने पर क्यों लगे हुए हैं?
देखें, अब ख़जाने भरने की बात तो ये हुई ना कि मतलब हमारे ऊपर हर किसी के ऊपर बिला वजह टैक्स लगे हुए हैं, तो हालांकि हमने कोई कर्ज़ा लिया भी नहीं, लेकिन फिर भी टैक्स हैं। और जैसे कि पेट्रोल की बात है, पेट्रोल हम बैरून मुल्क से मंगवाते हैं, उसके ऊपर
भाई पाकिस्तान के मेरे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपको नहीं पता है कि आपने कर्जा लिया है, लेकिन आपके ऊपर कर्जा है और पिछले तीन साल में कर्जा आपका डेढ़ गुना बढ़ गया है, क्योंकि आपके देश ने कर्जा लिया है, इसलिए। <laughs> तो ये मत कहिए कि आपने कर्जा नहीं लिया है, आपने कर्जा नहीं लिया, आपके हुक्मरानों ने कर्जा ले लिया है, वो कर्जा आपके ऊपर आ गया, वही आपसे वसूला जा रहा है।
मंगवाते हैं उसके ऊपर हम कुछ नहीं कर सकते कि वो कम हो सस्ता हो, वो जैसे हमें बाहर से आएगा फिर उतनी पेमेंट निकाल के उन्होंने हमें आगे सेल करना होता है।
आपको लग रहा है इस टाइम हमारे ऊपर कोई कर्जा नहीं है?
कर्ज़ा है, अगर है तो फिर हम मतलब गरीब आवाम रोती है ना कि हमें ये चीज़ पूरी नहीं मिलती, ये नहीं मिलती, तो इसलिए मतलब जितनी चीज़ सस्ती होगी उतने रिलीफ मिलेंगे। तो इसलिए चाहिए कि हुकूमत को मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को रिलीफ दे ताकि वो भी अच्छी तरह ज़िंदगी गुजार सकें।
आपको नहीं लगता पाकिस्तान में महंगाई दिन ब दिन बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, मतलब गरीब आवाम गरीब से तर गरीब तर होती जा रही है और अमीर अमीर तर होता है, तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है? आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए हमारी आवाम को और हमारी गवर्नमेंट को भी?
ज़ाहिर है गवर्नमेंट को एक तो चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए। ये जो बिल्कुल चेक एंड बैलेंस नहीं है बाज़ारों के अंदर, मार्केट्स के अंदर, और हर बंदा अपनी मनमानी करता जा रहा है, तो एक महंगाई तो वो है, एक तो जेन्युइन है ना कि चलो हो रही है, एक ये जो मसनूई महंगाई है इस पर तो कंट्रोल करना गवर्नमेंट का काम है, और वो ना अगर करेगी तो ज़ाहिर है गरीब आदमी किधर जाएगा, कैसे ये महंगाई कंट्रोल होगी?
ऐसा ही है, इस टाइम हमारी मतलब जो मईशत है वो बहुत ज़्यादा लो जाती जा रही है, हम लोग गरीब से गरीब तर होते जा रहे हैं, हम पर कर्ज़े बहुत ज़्यादा हैं, तो हमारी गवर्नमेंट को चाहिए वो चेक एंड बैलेंस रखे। तो आपको नहीं लगता उन्हें रखना चाहिए? वो क्यों नहीं रख रहे, क्या लगता है आपको इस बारे में?
अब गवर्नमेंट कहने को तो ये कह देती है कि ये मुख्तलिफ लॉबीज़ हैं जो काम कर रही हैं, माफियाज़ हैं जो काम कर रही हैं, लेकिन देखने वाली बात ये है कि जो हुकूमती महकमे हैं वो कहाँ हैं, वो तो कहीं नज़र नहीं आते। जब रमज़ान बाज़ार लगता है तो सब टीमें आ जाती हैं, हर महकमे का आ जाता है वज़न, प्राइस कंट्रोल करने वाले आ जाते हैं, महंगाई कंट्रोल करने वाले आ जाते हैं, क्वालिटी कंट्रोल करने वाले आ जाते हैं। जो ही रमज़ान ख़त्म होता है ग्यारह माह में वो नज़र ही नहीं आते। तो वो जो महकमे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो किधर हैं, वो तो नज़र नहीं आते।
ऐसा ही है, हमारी आवाम जो है ख़ुद भी शायद ठीक नहीं होना चाहती और हमारी गवर्नमेंट भी ठीक नहीं होना चाह रही। दिन ब दिन हम बहुत ज़्यादा नीचे जाते जा रहे हैं, पर इस बारे में कोई भी
इसके बारे में ये भी कहूँगा कि ये जो अभी आपने बात कही कि ना आवाम ना हुकूमत, असल में हमारी अकदार ही चेंज होती जा रही है। हमने अपनी अकदार को चेंज कर लिया है। हर आदमी जो है वो दूसरी के जेब पर नज़र रखे हुए हैं कि कैसे मैंने इसको लूटना है, कैसे मैंने इसकी जेब से पैसे निकालने हैं, कैसे इसको मैंने फ़ायदा पहुंचाना है। ये तो अब रहा ही नहीं, हमारी अकदार में ये चीज़ रही नहीं है, वो एहसास ही ख़त्म होता जा रहा है।
बस प्रॉफिट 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 यही बढ़ता जा रहा है। और ये महंगाई की एक वजह ये भी है, एक फैक्टर ये भी है, और ये छोटा फैक्टर नहीं, बहुत बड़ा फैक्टर है।
तो हमने जाना अपनी आवाम से कि उनके क्या ख्यालात हैं, उनके क्या इंटरेस्ट हैं और क्या सब चीज़ें। तो इस बारे में हमने जान लिया और तब तक के लिए इजाज़त दें फ़िज़ा अल्ताफ़ को। अल्लाह हाफिज़।
तो दोस्तों वीडियो हो गया है ख़त्म और मुझे ना इस पे कई सारी बातें करनी है। आप भारत से कंपेयर करते हो ना, तो भारत की पॉलिसीज से भी कंपेयर किया करो कि आपके यहाँ पॉलिसीज कैसी हैं गरीबों के लिए और हमारे यहाँ पॉलिसीज कैसी हैं। आपको पता है कि हमारे यहाँ दो रुपये तीन रुपये किलो आटा, चावल, गेहूं और बहुत सस्ती दरों पे चीनी, केरोसिन ऑयल, ये सारी चीजें गरीबों को दी जाती हैं। जो बीपीएल कार्ड धारक हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन, उनको बहुत सारी सुविधाएं हैं, उनको बहुत सारा अनाज दिया जाता है हर महीने सरकार की तरफ से, एक तरह से मुफ्त में दिया जाता है। अब तो कोरोना में फ्री में ही दिया गया है, डबल दिया गया है। तो ये तो रही पहली बात। दूसरी बात कि गरीबों के लिए कई योजनाएं हैं, जैसे अभी आयुष्मान भारत में उनका इलाज की योजना है। आप देखिए एक रुपए दो रुपए देके वो लोग दो लाख तीन लाख तक का इंश्योरेंस हो जाता है, उनका मेडिक्लेम हो जाता है और वो अस्पताल में जाके इतने तक का इलाज करा सकते हैं। ये सरकार की तरफ से है। दूसरी चीज की आ, उनको काम मिले, साल में एक निश्चित दिन है कि सौ दिन काम मिलना चाहिए, उसके लिए मनरेगा योजना हमारे यहाँ चलाई जाती है। उसमें ये सुनिश्चित किया जाता है कि जो भी बेरोजगार है या जो मजदूर हैं, जो लोग हैं, उनको कम से कम साल में सौ दिन का काम मिले और उसके लिए एक न्यूनतम वेतन तय है कि इतने पैसे तो उनको दिए जाएंगे। तीसरी बात, किसानों के लिए बहुत ज्यादा काम किया गया है। किसानों के खाते में सीधे पैसे पहुंचते हैं। किसान फसल बीमा योजना चालू हुई है कि अगर आपकी फसल जो है वो अगर बर्बाद हो जाती है किसी भी कारणवश से तो आपको इसका मुआवजा मिलेगा। ऐसा पहले था कि भाई फसल बर्बाद तो किसान बर्बाद, नहीं, अब ऐसा नहीं है। अब उसका सरकार की तरफ से मुआवजा दिया जाता है। तो गरीबों को आ, हमने सरकार की तरफ से बहुत सारी कोशिशें की गई हैं कि उनको मुश्किलों से दूर रखा जाए। और मुझे लगता है कि पाकिस्तान में ऐसी कोई योजना है और मुझे लगता है कि पाकिस्तान में ऐसी योजना चालू करनी चाहिए भारत से सीखते हुए। और चूंकि जैसा कि एक भाई साहब कह रहे थे कि भारत एक बहुत बड़ा मुल्क है, जनसंख्या यहाँ पे बहुत ज्यादा है, उसके बावजूद हम अपने गरीबों का, हम अपने लोगों का, हम अपने मिडिल क्लास का, सबका ख्याल रख रहे हैं और ये सारे लोग मिलकर देश को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे रहे हैं। इसीलिए देश हमारा तरक्की कर रहा है और आपका देश कर्ज में डूबा जा रहा है। अच्छा, कर्ज की बात आई है तो अभी तीन चार दिन पहले वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है। उस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि पाकिस्तान दुनिया के उन टॉप टेन देशों में, यानी कि दुनिया के उन चुनिंदा दस देशों में शामिल हो गया है जिन पर सबसे ज्यादा कर्जा है।
और इसका अगला स्टेप क्या है कि अब वर्ल्ड बैंक सैंक्शन लगाने की सोच रहा है कि भाई इतना ज्यादा कर्जा आपने ले लिया है, अब वो कर्जा वापस भी नहीं कर पाएंगे और हालात लगातार खराब होते जा रहे हैं और कर्जे की जरूरत पड़ रही है और कर्जा मांग रहे हैं इमरान खान। तो डेटा दिखाया था कि भाई पिछले तीन साल में आ, कितने बिलियन डॉलर्स जो हैं वो कर्जा ज्यादा इमरान खान ने ले लिया है। वो डेटा मैं आपको वर्ल्ड बैंक का वो डेटा दिखा देता हूं, तो वो डेटा आपको देख के समझ में आएगा, ये जो डेटा है ये डेटा देख के आपको समझ में आएगा कि कैसे कर्जे लिए जा रहे हैं अपना देश चलाने के लिए। मतलब इमरान खान कर्जे पे कर्जे लिए जा रहे हैं पाकिस्तान को रन करने के लिए। अब सोचिए ये कितनी अफसोसजनक बात है कि आपके पास, सरकार के पास पैसा ही नहीं है, और अगर ऐसी ही हालत चलती रही तो पाकिस्तान दिवालिया घोषित हो जाएगा। और जो आपके यहां महंगाई बढ़ रही है ना कि आटा भी महंगा, शक्कर भी महंगा, चावल भी महंगा, हर चीज, सब्जियां महंगी, तो इसीलिए। और मुझे तो बड़ा ताज्जुब हुआ कि पाकिस्तान सरकार के एक मंत्री हैं गोंडापुर, पता नहीं क्या नाम है उनका, जो भी हैं, उन्होंने लोगों से कहा है कि भाई आप चीनी खाना कम कर दीजिए। उन्होंने कहा है कि अगर आप पांच रोटी खाते हैं तो आप तीन रोटी खाए कीजिए, आप रोटी खाना कम कर दीजिए, निवाले कम कर दीजिए। सुनिए जरा इनको।
अवाम महंगाई से परेशान, वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि नौ फीसद महंगाई कुछ भी नहीं।
कहा कि महंगाई है तो क्या हुआ, अवाम रोटी और चीनी का इस्तेमाल कम कर दें। उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको भी सुनवाते हैं।
इन लोगों ने हमारे ऊपर अरबों डॉलर के, हजारों अरब डॉलर के कर्जे चढ़ाए। मैं सुनता हूं कि लोग कहते हैं महंगाई है। अगर इमरान खान इनकी तरह मसनूई काम करे, कर्जा ले, आपको सब्सिडी दे, ये धोखा है। चीनी कितनी महंगी है, नौ परसेंट इन्फ्लेशन। अगर इमरान खान आपको धोखा नहीं दे रहा और आपके लिए वो कर्जे लेकर मसनूई चीज सस्ती नहीं कर रहा, कल कर्जा फिर आपने उतारना है, आपके बच्चों ने उतारना है, तो कितना फर्क पड़ गया नौ परसेंट से? अगर मैं एक चाय के चम्मच में सौ दाने डालता हूं तो अगर नौ दाने कम हो जाएं तो क्या अपनी कौम और अपनी बच्चों के लिए मेरी चीनी मुझे कम मीठी लगती है? हम इतने कमजोर हो गए हैं, हम इतने बेहिस हो गए हैं अपनी खुद मुख्तारी के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी नस्ल के लिए हम इतनी कुर्बानी नहीं कर सकते। अगर नौ परसेंट इन्फ्लेशन है, मैं सौ निवाले खाता हूं आटे के, तो अगर नौ निवाले कम खा लूं तो अपनी कौम के लिए मैं नौ निवालों की कुर्बानी नहीं कर सकता।
अब बताइए कि क्या आवाम को आप ये कह रहे हैं कि आप भूखा सो, आप कम खाना खाओ, आप कम चीनी खाओ? आप कैसे कह सकते हैं एक हुक्मरान होकर आपके ऊपर जिम्मेदारी है आपकी आवाम की, और ऐसी हालत हो रही है? आप बताइए, ये लोग आपकी नाकामियां हैं, सरकार की नाकामियां हैं।
और इमरान खान नया पाकिस्तान का वादा लेकर आए थे और वो नया पाकिस्तान कहीं दिख नहीं रहा है। हालात ये आ गए हैं कि पाकिस्तान सरकार के मंत्री को ये कहना पड़ रहा है कि भैया कम खाइए। बड़े अफसोस की बात है ये, बड़े अफसोस की बात है। ट्विटर पर मेरे एक दो मित्र हैं, पाकिस्तानी मित्र हैं, बेचारे हर मेरा ट्वीट देखते हैं, उसमें एक आध को तो मैं जानता हूँ, हसनैन शाह हैं, बहुत सारे लोग हैं, वो देखते हैं और वो लगातार मेरे ट्वीट्स पे काउंटर कमेंट करते रहते हैं। मुझे बड़ा अच्छा लगता है यार कि कोई काउंटर कमेंट कर रहा है, क्या देखो तुम्हारे यहाँ ये हो रहा है, तुम्हारे वहाँ हो रहा है। मैं मानता हूँ हमारे यहाँ होती हैं चीजें, लेकिन हम उनसे निपट भी लेते हैं, हम उन्हें दूर कर देते हैं। प्रॉब्लम से हम भागते नहीं हैं और प्रॉब्लम को ऐसे नहीं कहते कि खाना कम कर दो। आज तक हमारे यहाँ किसी ने कहा हो कि भैया खाना कम कर दो, नहीं होता ऐसा। हमारे यहाँ की सरकारें जनता के लिए काम करती हैं और वो काम नजर आता है। आप पिछले कुछ टाइम से देखोगे तो धीरे-धीरे चीजें पिछले 74 साल में चीजें डेवलप हुई हैं, चीजें बदली हैं, चीजें आगे बढ़ी हैं, आपकी तरह नहीं है कि पीछे बढ़ी हैं। तो आप अपने मुल्क की हालत देखिए और मैं कहूंगा कि आप हमारी छोड़ दीजिए, पहले अपनी चिंता कीजिए। और मैं पता है क्यों ये सब सारी बातें कहता हूं, मैं कहता हूं कि यार छोड़ो यार दुश्मनी, आप भारत से सीखो, भारत से सीखोगे, भारत के खिलाफ काम करना बंद करोगे तो अपने आप आप विकसित होने लगोगे। लेकिन आपने तो हमसे दुश्मनी ले रखी है और दुश्मनी का खामियाजा तो बॉस भुगतना पड़ेगा। तो अब ये वहां की आवाम, जो वहां की नई पीढ़ी है, वो पीढ़ी सोचे कि उसे भारत से दुश्मनी लेकर वही करते आना है जो 74 साल से पाकिस्तान कर रहा है और जिसका खामियाजा आप लोगों को भुगतना पड़ रहा है, या फिर दुश्मनी छोड़नी है, नई सोच के साथ आगे बढ़ना है, दोस्ती करनी है और कदम से कदम मिलाकर चलने की कोशिश करनी है जिसमें आपका भी भला हो। लेकिन मुझे उम्मीद कम है क्योंकि आपकी जो ऐतिहासिक आदतें हैं वो तो बदली नहीं है अभी तक, तो ऐसा होना मुश्किल है। चलिए जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।